हेलो दोस्तों, welcome back to channel. आइए स्टार्ट करते हैं Bear Call Spread strategy को समझना, एक एडवांस्ड option selling strategy. ये strategy आपको बियरिश मार्केट में यूज करनी है, एक option selling strategy है। कॉल ऑप्शन को सेल करके इस strategy को एग्जीक्यूट किया जाता है और एक स्प्रेड किया जाता है। तो ये एक हेज्ड strategy है। आपको हेजिंग रूल्स भी इसमें समझाऊंगा कि किस तरीके से strategy को आप हेज कर सकते हो, क्या risk रहेगी, क्या risk रिवॉर्ड रहेगा, सारा कुछ डिटेल में समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। मेरा नाम सी रजत राजोरिया। वीडियो शुरू करने से आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं Bear Call Spread strategy को समझना। सो जैसे कि इस strategy का नाम क्लियर है, Bear Call Spread. बियर मतलब bearish market में strategy को यूज करना है, कॉल का मतलब कॉल ऑप्शन के जरिए strategy को यूज करना है। तो बियरिश है और कॉल ऑप्शन को किस तरीके से काम करेंगे, कॉल ऑप्शन सेल करके काम करेंगे। जब आप बुलिश रहते हैं तो कॉल ऑप्शन को बाय करते हो आप, तो आप बियरिश हो तो कॉल ऑप्शन को सेल करोगे और एक स्प्रेड क्रिएट करोगे। मतलब इस strategy में आप हेजिंग करके चलेंगे, ना कि आप इसमें नेकेड नेकेड option selling नहीं करनी है, हेज्ड option selling करनी है। तो एक लेग को आप बाय करके भी चलते हैं strategy में, कैसे एग्जीक्यूट करना है आगे वीडियो में समझेंगे। <clears throat> सो आइए समझने की कोशिश करते हैं Pre-requisites की क्या क्या जरूरत है इस strategy को एग्जीक्यूट करने के पहले। सबसे पहली बात, मार्केट का व्यू पता होना चाहिए कि मार्केट बुलिश लग रहा है, बियरिश लग रहा है या न्यूट्रल लग रहा है। तीन ही तरीके होते हैं मार्केट के। तो bearish market में ये strategy को आपको अप्लाई करना है। Market View पता करने के बाद आपको रेजिस्टेंस लेवल पता करना है। देखिए रेजिस्टेंस लेवल क्या होता है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस समझते हैं। ये रेजिस्टेंस है, मार्केट अगर नीचे है तो ऊपर एक ऐसा लेवल होगा जहां से प्राइस रिवर्स मारेगा, तो इस लेवल को बोलते हैं हम रेजिस्टेंस। और सपोर्ट क्या होता है, नीचे एक लेवल होता है जहां से मार्केट ऊपर जाएगा, इसको सपोर्ट बोलते हैं। तो आपको मार्केट बियरिश है पहले ये पता करना है और उसके बाद देखना है कि कोई रेजिस्टेंस लेवल है क्या जहां से मार्केट रिवर्स करेगा। तो ये दो चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस strategy में, इनको पहले पता कर लेना है। तो सबसे पहले पता करते हैं कि भाई Market View कैसे पता करना है। तो चलिए चार्ट पे एक क्विकली एक Market View बनाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मार्केट में हम अभी निफ्टी का चार्ट एनालाइज कर लें अर्ली टाइम फ्रेम पे। मार्केट देखिए 22,800 से लगातार आपको देखिए फॉल आते हुए दिखा है। नीचे से मार्केट ने सपोर्ट लिया है 21,800 के आसपास एंड then वहां से एक रिवर्सल आपको देखने को मिला है। तो यहाँ पे अगर हम बोलें कि मार्केट यहाँ से रिवर्स मार रहा है, कितना ऊपर आएगा, इसके लिए हम फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल का यूज करते हैं। यहाँ पे जाके फिब रिट्रेसमेंट लगाते हैं, टॉप से लेके डाउन तक इसको ड्रैग किया जाए तो आप देख पा रहे हो एग्जैक्टली 61.8 का लेवल यहाँ पे आपको दिख रहा है। यहाँ पे जाके मार्केट जो है रेजिस्टेंस फेस कर सकता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल हो सकता है जहां पे मार्केट आके अटक सकता है। तो ये आपका एक लेवल हो जाएगा, इस लेवल को हम मार्क कर लेंगे 22,400 के आसपास का लेवल। तो अगर इस लेवल पे हमको एक शॉर्ट पैटर्न देखने को मिलता है अर्ली टाइम फ्रेम पे, एक ऐसा कोई एंगल्फिंग पैटर्न मिले या फिर कोई ऐसा बियरिश ने ऐसा डबल टॉप पैटर्न देखने को मिले, तो डेफिनेटली हम इस लेवल से एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी तलाश कर सकते हैं। इस उम्मीद जताई जा सकती है कि इस बियरिश डाउन ट्रेंड में जो भी करेक्शन होना था हो चुका है, प्राइस यहां से अब रिवर्स कर सकता है। तो ये आपका अगर व्यू है और रेजिस्टेंस लेवल भी आपका क्लियर है कि हमारा 22,400 के आसपास रेजिस्टेंस है, 22,500 का ऑप्शन भी एक रेजिस्टेंस लेवल रहेगा कि इन ऑप्शंस के ऊपर, इन जो लेवल्स हैं इनके ऊपर प्राइस नहीं जाएगा, ये हमारा एस्टिमेट है। तो हमको option selling में हमेशा ये देखना होता है कि प्राइस कहां पे नहीं जाएगा। तो बियरिश आउटलुक है और हम बोल रहे हैं कि बाईस हजार चार सौ, twenty two thousand four hundred या ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर प्राइस नहीं जाएगा, या तो नीचे जाएगा या फिर साइडवेज रहेगा, ऊपर जाएगा तो इसके ऊपर नहीं जाएगा। तो ये आपके लिए इतनी स्टडी आपको पहले करके रखनी है। सो, इस स्टडी करने के बाद जान लीजिए कि इस स्ट्रेटजी में आपकी रिस्क रहेगी लिमिटेड, प्रॉफिट भी रहेगा लिमिटेड। तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड रिस्क के साथ, जो कि हम बोलते हैं option selling में अनलिमिटेड रिस्क होती है, बट इसको हम हेज करके चलेंगे तो अनलिमिटेड रिस्क नहीं रहेगी, प्रॉफिट भी हमारा लिमिटेड रहेगा क्योंकि हम option selling कर रहे हैं। तो इस तरीके से आपको स्ट्रेटजी को यूज करना है। तो आइए आप ये समझते हैं कि किस तरीके से हमें स्ट्रेटजी को समझना है। इस स्ट्रेटजी को समझना स्टार्ट करते हैं। वॉच लिस्ट में चलते हैं। यहाँ पे वॉच लिस्ट में strategy सेक्शन पे जाएंगे। strategy सेक्शन में हम निफ्टी में स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, तो यहाँ पे हमने निफ्टी के लेवल निकाले हैं, तो निफ्टी पे हम क्लिक करेंगे। एक्सपायरी के लिए हम नेक्स्ट एक्सपायरी सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे ट्वेंटी थर्ड मई एक्सपायरी दिख रही है, इस एक्सपायरी को सिलेक्ट कर लिया है। अब हमको व्यू निकालना है कि भाई बुलिश है व्यू हमारा, बियरिश है व्यू या न्यूट्रल है व्यू। तो हमारा व्यू क्या है, हमने अभी एनालिसिस किया चार्ट पे, तो हमारा व्यू बोल रहा है बियरिश, तो हम यहाँ बियरिश पे क्लिक करेंगे। बियरिश पे क्लिक करने के बाद नीचे strategy सिलेक्ट करते हैं। तो strategy में हम देखेंगे bear call spread strategy select करना है। Bear call spread strategy select करके इसको हमने अप्लाई कर दिया। जैसे ही हमने अप्लाई किया, यहाँ पे हमारे साथ ऑप्शंस आ गए। तो यहाँ पे दिख रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड, तो यहाँ पे दिख रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन आप सेल कर सकते हो, ट्वेंटी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन बाय करके चल सकते हो, या फिर आप नीचे जाते जाएंगे तो आपको और ओटीएम ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। तो हमारा सिंपल है, हम ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का हमारा लेवल था कि हमें लग रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के ऊपर मार्केट नहीं जाएगा, तो ट्वेंटी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड का कॉल ऑप्शन हम सेल करेंगे, जिसका प्राइस अभी देख रहे हो वन सेवेंटी रुपीज चल रहा है, और ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड का कॉल ऑप्शन हम बाय करके चलेंगे, जिसका प्राइस चल रहा है एक सौ उन्नीस। तो इस strategy पे हम क्लिक करके देखेंगे तो यहाँ पे और डिटेल सामने आएंगी। तो डिटेल में आप देख पा रहे हैं कि वन सेवेंटी का ऑप्शन सेल कर रहे हैं, एक सौ उन्नीस का ऑप्शन बाय कर रहे हैं। मैक्सिमम प्रॉफिट आपका एक लॉट में इसमें दिख रहा है बारह सौ पैंसठ रुपए, मैक्सिमम लॉस दिख रहा है बारह सौ पैंतीस रुपए। तो लगभग वन इस टू वन का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो strategy में देखने को मिल रहा है। और अगर प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट देखें तो इसमें दिख रहा है fifty percent probability of profit है। ये भी आपको दिखा रहा है कि भाई इस strategy को एग्जीक्यूट करोगे तो आपकी प्रोबेबिलिटी फिफ्टी फिफ्टी रहेगी। तो यहाँ पे आपने इस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखा one is to one, probability of profit देखा फिफ्टी फिफ्टी। अगर आपको इस प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट को बढ़ाना है कि भाई पचास पचास से काम नहीं चलेगा, हमको सिक्सटी फाइव या सेवेंटी चाहिए, तो आपको और दूर जाना पड़ेगा। तो हमने जैसे बाईस हजार चार सौ सेल किया है, तो आप चाहें तो बाईस हजार पांच सौ सेलेक्ट कर लीजिए, बाईस हजार छह सौ सेलेक्ट कर लीजिए, तो आपका देखिए ऑप्शन छोटा हो जाएगा। प्रीमियम आप एक सौ सत्तर की जगह सस्ता प्रीमियम आपको सेल करना पड़ेगा, बट यहाँ पे आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हमको बड़ा प्रीमियम वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, तो हमने एक तो बाईस हजार चार सौ का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है, उसको हेज करने के लिए सौ पॉइंट ऊपर बाईस हजार पांच सौ पे हम लोगों ने एक ऑप्शन बाय कर लिया है। अब इस strategy में हम पे ऑफ चार्ट भी देख पा रहे हैं, नीचे जाके पे ऑफ चार्ट भी देख सकते हैं, इसके ग्रीक्स भी देख सकते हैं।
और स्ट्रेटजी का चार्ट भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्ट्रेटजी में पे ऑफ चार्ट के नीचे आप देख पा रहे हैं मार्जिन रिक्वायर्ड सोलह हज़ार का मार्जिन लग रहा है। इस ऑर्डर को आप प्लेस कर सकते हो, क्वांटिटी डाल सकते हो, ऑर्डर को चेक कर सकते हैं, मार्केट ऑर्डर पे आप इसको प्लेस कर दीजिए, कंफर्म करेंगे आपका ऑर्डर जो है प्लेस हो जाएगा। सो इस तरीके से हमने स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट किया। तो आइए चार्ट पे आके देखते हैं कि स्ट्रेटजी में हमने क्या करा और क्या होगा आगे जाके। तो यहाँ पे हमने देखिए हमने स्ट्रेटजी एग्जीक्यूट करी है बाईस हजार चार सौ, twenty two thousand four hundred को जो लेवल है 22,400 का हमने कॉल ऑप्शन सेल किया है, कॉल ऑप्शन सेल किया है जिसका प्राइस है वन सेवेंटी रुपीज और बाईस हजार पाँच सौ का हमने कॉल ऑप्शन बाय किया है, इसका प्राइस था लगभग एक सौ बीस रुपए। तो यहाँ पे हमने देखा कि अगर प्राइस इस लेवल के नीचे रहेगा एक्सपायरी तक, एक्सपायरी है ट्वेंटी थर्ड की, तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मई तक अगर प्राइस इस लेवल के नीचे रहता है तो हमारा जो वन सेवेंटी वाला ऑप्शन जो हमने सेल किया है ये भी जीरो हो जाएगा, वन ट्वेंटी वाला ऑप्शन है ये भी जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन सेल किया है सेवन सेवेंटी पे, जीरो पे बाय करेंगे तो वन सेवेंटी प्लस मिलेगा हमको, और ये हमने बाय किया है ऑप्शन एक सौ बीस पे, ये जीरो हो जाएगा तो इसमें हमको माइनस वन ट्वेंटी मिलेगा। टोटल अगर देखें तो प्लस फिफ्टी हमको मिलेगा। अगर मार-, अगर मार्केट जो है एक्सपायरी तक अगर इस लेवल के नीचे रहता है तो लगभग पचास पॉइंट एक लॉट पे हमको प्रॉफिट होगा। एक लॉट होता है बारह सौ पचास रुपए के आसपास आपको एक लॉट में प्रॉफिट हो जाएगा। और इसमें कैपिटल कितना लग रहा था हमने देखा था सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास का कैपिटल लग रहा था। तो आप देख पा रहे हो सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कैपिटल लगा के अगर आपने इस आपका एनालिसिस सही होता है तो आपको बारह सौ पचास रुपए का प्रॉफिट होगा, जो कि निकल के आता है बारह सौ पचास डिवाइडेड बाय सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, लगभग साढ़े सात परसेंट के आसपास का रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हो अगर आपका ये व्यू सही होता है तो। आप चाहो तो और ऊपर के ऑप्शंस भी सेल कर सकते हो, तो इसमें हो सकता है कि प्रॉफिट कम हो, रिटर्न ऑन कैपिटल हो सकता है कि दो तीन परसेंट बने, तो दो तीन परसेंट रिटर्न भी बहुत ही बढ़िया होता है। आप अगर देखें अभी सोलह तारीख के आसपास है, तेईस तारीख में लगभग सात दिन बाकी है, सात दिन के अंदर अगर दो तीन परसेंट का रिटर्न भी मिलता है आपके व्यू के साथ तो बहुत ही बढ़िया है। तो इसमें कैच क्या है, आपका एनालिसिस सही होना चाहिए, आपका लेवल सही मार्क्ड होने चाहिए और आपकी स्ट्रेटजी सही होनी चाहिए। तो हमने Bear Call Spread strategy समझा किस तरीके से प्लॉट करना है। I hope ये वीडियो आपको इंफॉर्मेटिव लगा है। इंफॉर्मेटिव लगा है तो please hit the like button, comments में बताएं नेक्स्ट कौन सी option selling strategy आपको समझना है। Thank you for watching, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.